C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर 26, सबक पाँच। चलो स्कूल चलें। सर्दी का मौसम था। सूरज की किरणें ज़मीन पर पड़ रही थीं। सालिम सुबह सवेरे स्कूल के लिए निकला। सड़क के किनारे सेब का बाग नज़र आया। उसने सोचा, काश मुझे सेब या उसका रस मिल जाए, जिसे मैं सुकून से खा या पी सकूँ। वो ये सोच ही रहा था कि अचानक शीला ने कहा,
चलो दोस्त, जल्दी स्कूल चलें। शमा और शिफा इंतज़ार कर रही होंगी। वो देखो, शाख पर परिंदे शान से बैठे हैं। वो हमें स्कूल जाते देख रहे हैं। ये परिंदे भी हमारी खुशी में शामिल हैं। जल्दी स्कूल पहुँचने पर हमें शाबाशी मिलेगी।
इस सफ़े पर एक तस्वीर है जिसमें दो बच्चे स्कूल जा रहे हैं। उनके बगल में एक सेब का पेड़ है जिस पर सेब लगे हुए हैं। सुबह का वक्त है, पेड़ पर कुछ चिड़िया भी बैठी हैं। सफ़ा नंबर सत्ताईस। असातिज़ा के लिए हिदायात। इस सबक को जमात में पढ़ने के बाद बच्चों से मालूम करें कि सबक में वो कौन से अल्फाज हैं जिसमें सीन की आवाज़ का इस्तेमाल हुआ है।
बच्चे इन लफ्ज़ों को बताएँगे जैसे सर्दी, मौसम, सूरज, सालिम, स्कूल, सड़क और सेब।
फिर मालूम कीजिए ऐसे कौन से अल्फाज हैं जिनमें शीन की आवाज़ का इस्तेमाल हुआ है।
बच्चे इन लफ्ज़ों को बताएँगे जैसे शीला, काश, शमा, शिफा, खुशी, शामिल और शाबाशी।
बच्चों को सीन और शीन की ज़ैली यानी टूटी शक्ल और आवाज़ों का फ़र्क भी बताएँ।
मश्क एक। इन हुरूफ को लिखवाइए। सीन, खाली जगह। शीन, खाली जगह।
सफ़ा नंबर 28 दो, इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। सारा, खाली जगह। बस्ती, खाली जगह। सस्ती, खाली जगह। खुशी, खाली जगह। शाबाशी, खाली जगह। तीन, सीन से शुरू होने वाले दो हरफी अल्फाज बनवाइए।
जैसे सीन, बे, बराबर सब। खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। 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 चार। शीन से शुरू होने वाले दो हरफी अल्फाज बनवाइए। शीन, काफ, बराबर शक। सफ़ा नंबर उनतीस। खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह।
पाँच, नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखवाइए। सेब, खाली जगह। शेर, खाली जगह। बस, खाली जगह। सूरज, खाली जगह। शरीफा, खाली जगह। शलजम, खाली जगह। मेरा रास्ता तलाश कीजिए और नीचे एक सुंडी की तस्वीर है।
सफ़ा नंबर तीस। छ हुरूफ को मिलाकर लफ्ज बनवाइए। शीन, अलिफ, खे, बराबर खाली जगह। जीम, वाव, शीन, बराबर खाली जगह। सीन, इये, ते, अलिफ, बराबर खाली जगह। बे, सीन, ते, बड़ी ये, बराबर खाली जगह। सात। लफ्जों की मदद से खाली खानों में सही हर्फ लिखवाइए। बस्ती बराबर बे खाली जगह ते इये। शीशी बराबर शीन इये खाली जगह इये। सजावट बराबर खाली जगह जीम अलिफ वाव टे। उस्ताद बराबर अलिफ खाली जगह ते अलिफ दाल। रोशनी बराबर रे वाव खाली जगह नून इये।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.